जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज हम लोग tally prime में उधार खरीदना और उस पर इंटरेस्ट चार्ज करना विथ जीएसटी के साथ में, ये तीनों टॉपिक को आज हम देखने वाले हैं दोस्तों tally prime में। तो आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इन तीनों टॉपिक को स्टेप बाय स्टेप करके समझते हैं कि कैसे हम tally prime में उधार, क्रेडिट परचेज और सेल्स की एंट्री करेंगे, उस पर जीएसटी चार्ज करेंगे और इंटरेस्ट कैलकुलेट करके कैसे हम उसे पे करेंगे। तो इन चीज़ों को हम डिक्लेयर आज आपको डिटेल्स में बताएंगे। तो इसके लिए मुझे कुछ फीचर्स को यस करने होंगे tally में। एफ इलेवन कीबोर्ड का हमें प्रेस करना होगा। एफ इलेवन करने के बाद एक ऑप्शन बिल बाय बिल का यस हो जाएगा, एक इनेबल interest calculation का ऑप्शन यस होगा। उसके बाद दोस्तों आपको एक जीएसटी का ऑप्शन यहाँ से यस करना है। यस करने के बाद जीएसटी नंबर आपको यहाँ पे डालना होगा। स्टेट तो बाय डिफ़ॉल्ट आपका ले लेगा, लेकिन आपके पास जो जीएसटी का नंबर है वो जीएसटी नंबर आपको यहाँ पे टाइप करना है। टाइप करने के बाद इंटर करेंगे और तब इसे फाइनल एक्सेप्ट करेंगे। तो तीन चीज़ों पे आपको ध्यान देना है, bill by bill entry yes करना है, interest calculation यस करना है और यहाँ से जीएसटी को यस करते हुए एक्सेप्ट कर देना है। अब दोस्तों कुछ लेजर्स की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों हमें कुछ लेजर्स बनाने की ज़रूरत होगी, तो आइए हम लेजर्स बनाते हैं। लेज़र बनाने के लिए क्रिएट में जाना है आपको। क्रिएट में जाने के बाद यहाँ पे लेज़र का ऑप्शन दिखाई देगा, लेज़र पे क्लिक करना है। लेज़र पे क्लिक करने के बाद एक लेज़र आपको पहले सेल्स का बना लेना है। सेल्स का लेज़र अंडर जाएगा सेल्स अकाउंट में। इंटर करने के बाद type of ledger not applicable डालिएगा। एक्टिव interest calculation इसमें नो रहेगा। सेल्स के लेज़र में interest calculation की कोई ज़रूरत नहीं है। जीएसटी एप्लीकेबल को अप्लीकेबल कर लेंगे, डिटेल्स को यस करेंगे। अब यहाँ से डिस्क्रिप्शन में टाइप कर लेंगे गुड्स, क्योंकि सामान का हम ट्रांजेक्शन कर रहे हैं। उसके बाद हम इंटर करेंगे तो जो एच एस एन कोड होगा वो डाल लेंगे। नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन्स में परचेज टैक्सेबल को सेलेक्ट करेंगे। सॉरी, सेल्स बना रहे हैं तो सेल्स टैक्सेबल को, अगर परचेज बनाते हैं तो परचेज टैक्सेबल को। आगे यहाँ पे अगर आएंगे तो इंटीग्रेटेड टैक्स जो पूछा जा रहा है इसमें हम बारह परसेंट टैक्स चार्ज करेंगे, जिसमें सेंट्रल टैक्स छः परसेंट होगा, स्टेट टैक्स छः percent, cash zero percent, type of supply में गुड्स रखते हुए एक्सेप्ट कर लेंगे। एक लेजर हम बनाएंगे परचेज का। परचेज का लेजर जाएगा परचेज अकाउंट में, तो यहाँ पे मुझे डालना होगा परचेज अकाउंट, परचेज अकाउंट। तो लिस्ट ऑफ ग्रुप से हम परचेज अकाउंट को सेलेक्ट कर लिए। Type of ledger not applicable, GST applicable को अप्लीकेबल करना है, डिटेल्स को यस करना है। डिस्क्रिप्शन में गुड्स लिख लेना है, एच एस एन नंबर जो है वो टाइप कर लेना है। नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन्स में परचेज टैक्सेबल को सेलेक्ट करना है।
ये परचेस के लिए बन रहा है इसलिए परचेस टैक्सेबल को हम सेलेक्ट करेंगे। फिर इंटर करते हुए इंटीग्रेटेड टैक्स आपको चार्ज करना है यहाँ पे बारह परसेंट, जिसमें सेंट्रल छः परसेंट, स्टेट छः परसेंट और cash zero percent. Type of supply में गुड्स को लेते हुए हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। एक बनेगा लेजर सीजीएसटी का। सीजीएसटी अंडर जाता है ड्यूटीज एंड टैक्सेज में। Type GST, tax type central और परसेंटेज आधा हो जाएगा छः percent, rounding method normal rounding और लिमिट ज़ीरो रहेगा, इसे हम एक्सेप्ट करेंगे। एक बनेगा S G S T, duties and taxes, GST, S मतलब होता है state tax, percentage of calculation हो जाएगा आपका six, rounding method normal rounding. Enter करने के बाद राउंडिंग लिमिट ज़ीरो होगा और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब दोस्तों एक पार्टी नेम बना लेते हैं हम राहुल, जिसे हम खरीदेंगे पीवीटी। अब राहुल का लेजर जाएगा संडे क्रेडिटर में, क्योंकि इसे हम परचेजिंग करेंगे। बिल बाय बिल को यस रखेंगे क्योंकि राहुल से उधार खरीदना है। इंटरेस्ट भी चार्ज करना है तो interest calculation को भी यस करेंगे। इंटरेस्ट ट्रांजैक्शंस बाय ट्रांजैक्शंस को यस करना है, ओवरराइड पैरामीटर्स को भी यस करना है और यहाँ से interest calculation को यस करते हुए एडेड अमाउंट यस होगा और डिडक्टेड भी यस होगा। रेट हम पाँच परसेंट, ये दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बहुत स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं और जोड़ते हैं ईयरली और खोजते हैं मंथली, तो नहीं हो पाएगा। इसलिए यहाँ से सोच के डालिएगा। अगर आप ईयरली डाल रहे हैं तो interest calculation बारह महीना पे करेगा, अगर आप मंथली कर रहे हैं तो मंथली करेगा। तो हम इसमें पाँच परसेंट मंथली चार्ज कर रहे हैं, थर्टी डेज आपका पर मंथ, और यहाँ से ऑल बैलेंस पे चार्ज करते हुए इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। एक सेल्स करने के लिए हम अनिल का लेजर बनाएंगे क्योंकि उधार हमें बेचना है, तो जब भी हम उधार बेचेंगे तो पार्टी नेम तो चाहिए ही चाहिए। अब यहाँ पे लेजर जाएगा संडे डेटर्स में, बिल बाय बिल यस रहेगा, उधार बेचना भी है तो इससे भी इंटरेस्ट चार्ज करेंगे, तो interest calculation यस करेंगे तो transaction by transaction yes, override parameters yes, amount added yes और डिडक्टेड यस, परसेंटेज पाँच, thirty days month all balance और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे लेज़र जो है वो ऑलरेडी हो चुका है। अब जो बाकी लेज़र अगर बच जाता है तो हम बाद में उसे देखेंगे। फिलहाल जितनी लेज़र की ज़रूरत थी हमें interest calculation के लिए मैंने सारे लेज़र्स को बना लिए। एस्केप से अब जाना है आपको बैक। बैक जाने के बाद फिर से क्रिएट में जाना है और जिस सामान का ट्रांजेक्शन कीजिएगा उसके लिए यूनिट में जाकर के एक पीसीएस का यूनिट बनाइएगा। पीसीएस पूरा नाम होगा पीआईसी, यूनिकोड में पीसीएस को सेलेक्ट करते हुए डेसिमल पहले जीरो और एक्सेप्ट। उसके बाद स्टॉक ग्रुप में जाते हैं, ग्रुप बना लेते हैं कंप्यूटर का। ये अंडर प्राइमरी में जाएगा और इसमें कुछ नहीं करना है, एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद आपको जाना है स्टॉक आइटम में, इंटर करना है। स्टॉक आइटम बना लेते हैं माउस का। ये अंडर हम इसे कंप्यूटर में जा डालते हैं, कैटेगरी नॉर्मल रहेगा।
यूनिट यहाँ से पीस को सेलेक्ट करते हुए हम इसे जीएसटी एप्लीकेबल कर देते हैं और डिटेल्स को यस। डिस्क्रिप्शन में फिर वही लिखना होगा आपको गुड्स, एचएसएन जो कोड है वो कोड डाल लीजिए। कैलकुलेशन टाइप ऑन वैल्यू और टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल। रेट 12 परसेंट चार्ज कर रहे हैं तो 12 परसेंट चार्ज, और यहाँ पे सेंट्रल स्टेट छः छः ले लेगा आपका ऑटोमेटिक। केस ज़ीरो टाइप और सप्लाई में गुड्स को रखते हुए हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। एस्केप से बैक जाएँगे। अब इसी के ट्रांजेक्शन करने के लिए हम वाउचर में जाएँगे, इंटर प्रेस करेंगे। परचेज का शॉर्टकट की होता है एफ नाइन, यहाँ पे भी क्लिक कीजिएगा तो परचेज खुलेगा। सप्लायर्स इनवॉइस नंबर एक, डेट आज का डाल दिए। पार्टी नेम हम राहुल को डाल दिए, राहुल पीवीटी। इंटर करके हम आगे बढ़ेंगे। उसके बाद लेज़र ऑटोमेटिक यहाँ परचेज का ले लेगा। सामान आएगा, माउस ले लेंगे। एक हज़ार पीस खरीद रहे हैं अगर दो हज़ार के रेट से पर माउस, तो ये बीस लाख का सामान होता है। एक बार इंटर करके हम इसे सी जी एस टी लगा देते हैं, फिर हम यहाँ पे एस जी एस टी लगा देते हैं। इंटर करते हैं। अब यहाँ पे ई वे बिल की ज़रूरत आती है तो इसको हम फिलहाल नो रखते हैं, ई वे बिल की ज़रूरत नहीं है मुझे। हम इंटर करेंगे यहाँ से तो एक बिल वाइज डिटेल्स का ऑप्शन खुलेगा। इसमें हम यहाँ पे परचेज कर रहे हैं उधार, इसलिए हम न्यू रेफरेंस डालेंगे, नाम डालेंगे जिससे हम परचेज कर रहे हैं तो राहुल। यहाँ से इंटरेस्ट डेट जो पूछ रहा है कि कितने दिनों के लिए, अगर आप अमाउंटेड अगर बताया जाए तो कितने दिनों के लिए उधार ले रहे हैं, तो हम अप्रॉक्स दस दिन का डेट ले लेते हैं। और ये इंटरेस्ट पैरामीटर्स आपको एक बार दिखेगा। इंटर करके नरेशन यहाँ टाइप कर सकते हैं बीइंग परचेज, और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो ये परचेज आपका दस दिन के लिए उधार हुआ विथ इंटरेस्ट के साथ में। अब इसे बेचना है तो बेचने के लिए एफेक्ट जाते हैं, सेल्स खुलेगा। पार्टी नेम हम अनिल का डालते हैं, इंटर करके हम आगे बढ़ते हैं। इंटर करने के बाद हम सेल्स का लेज़र भी डाल लिए, सामान माउस डाल लिए, एक हज़ार पीस मेरे पास आए तो हम एक हज़ार पीस बेच रहे हैं बाईस सौ के रेट से। इंटर करते हैं, टोटल अमाउंट आ जाएगा। सी जी एस टी हम चार्ज कर देते हैं और फिर एस जी एस टी पे क्लिक करके इंटर करते हैं, एस जी एस टी चार्ज हो जाता है। ई वे बिल को नो करते हैं और यहाँ से बिल रेफरेंस में हम न्यू रेफरेंस डालते हैं और नाम डालते हैं यहाँ पे अनिल, और डेट भी दस दिन के लिए ले लेते हैं, जो बेच रहे हैं वो दस दिन के लिए बेच रहे हैं। और इंटरेस्ट पैरामीटर्स का ऑप्शन आएगा, इसे इंटर करके एक नरेशन लिख लेना है बीइंग सोल्ड, और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो ये दोस्तों सेल्स का ट्रांजेक्शन्स भी आपका हो जाता है। लेकिन अगर आप इंटरेस्ट चेक करना चाहते हैं कि मेरा इंटरेस्ट कैसा है और कहाँ गया, कितना बना, तो ये देखने के लिए आपको जाना पड़ता है यहाँ पे डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में, स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट में जाएंगे, interest calculation का ऑप्शन मिलेगा, इंटरेस्ट रिसिप्ट पे क्लिक करेंगे तो ये इंटरेस्ट आपको इतना देना है, ये पैसा, और पे पे अगर क्लिक करेंगे पेबल पे तो इतना पैसा आपको पे करना है इंटरेस्ट। तो दोस्तों ये जो दोनों अमाउंट आपको बताया जा रहा है, जो अमाउंट आपको रिसिप्ट करना है और जो अमाउंट पे करना है, तो ये तो बाकी है आपका ये बाईस हज़ार जो भी है बाईस चौंसठ ट्रिपल ज़ीरो, और इसमें जो है आपको रिसीव करना है जो पैसा, वो चौबीस चौंसठ ट्रिपल ज़ीरो, ये पैसा रिसीव करना है आपको। इंटरेस्ट का पैसा ये हुआ। तो अगर आप बिना इंटरेस्ट को ऐड किए हुए अगर आप पेमेंट और रिसिप्ट करते हैं तो वो इंटरेस्ट का पैसा ऐड नहीं होता है। जैसे फॉर एग्जांपल हम वाउचर में चलते हैं, इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद पेमेंट करने के लिए एफ आई प्रेस करते हैं, यहाँ से मेरा पेमेंट खुल जाता है। अब पेमेंट में अगर हम राहुल से कर दें तो राहुल का जब नाम लेंगे तो ये बाईस चालीस ही पैसा आपको पेमेंट करना है, इसमें इंटरेस्ट नहीं एडेड है। अगर यही काम हम रिसिप्ट में करें वाउचर में जा करके, अगर रिसिप्ट मुझे अनिल से करना है तो यही चौबीस चौंसठ ही रिसिप्ट हो रहा है जो मेन अमाउंट है। लेकिन आपकी मन है कि हम इंटरेस्ट जो चार्ज किए हैं वो पैसा मेरा कहाँ गया, उस पैसा को ऐड करके मुझे पैसा लेना है और उस पैसा को ऐड करके ही मुझे पैसा देना है। तो इस सिचुएशन में आपको डेबिट नोट क्रेडिट नोट की एंट्री करनी पड़ जाएगी। अब इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जाना है आपको अल्टर में। अल्टर में जाने के बाद वाउचर टाइप में जाकर के इंटर करना होगा। उसके बाद यहाँ से आपको खोलना होगा पहले क्रेडिट नोट। क्रेडिट नोट खोलने के बाद इंटर करेंगे और इंटर करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा नेम ऑफ क्लास, इसमें लिखिएगा इंटरेस्ट, इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा use class for interest accounting, इसे यस कर लेना है और यस करने के बाद इसे आपको एक्सेप्ट कर देना है। अब ये आपके परचेस के लिए हो गया जो पैसा आपको पेमेंट करना है। सेल्स के लिए मुझे डेबिट नोट को भी खोलना होगा, सेम प्रोसेस करना है, इंटर करके आगे बढ़ना है, इस सब में कुछ नहीं करना है आपको, जो है वो रहने देते हैं। और केवल नेम ऑफ क्लास में यहाँ पे आपको लिखना है इंटरेस्ट, इंटर करेंगे और इस ऑप्शन को यस कर लेना है। यस करने के बाद इसे एक्सेप्ट कर देना है, फिर बैक जाना है। अब बैक जाने के बाद आपको जाना है वाउचर में, इंटर करना है। उसके बाद जाना है यहाँ से अदर वाउचर में। अदर वाउचर में जाने के बाद पहले हम क्रेडिट नोट की एंट्री करेंगे, इंटर करेंगे। यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे इंटरेस्ट, इंटर करेंगे। इंटरेस्ट आपको रिसिप्ट करना है राहुल से, तो क्रेडिट नोट में हम यहाँ पे करना है राहुल को, तो क्रेडिट नोट में हम राहुल को डाल देते हैं। जैसे राहुल को डालेंगे यहाँ पे टोटल अमाउंट आपको दिखा रहा है। दोस्तों हम एक दिन का ही इंटरेस्ट कैलकुलेट कर रहे हैं, टोटल दिन का नहीं है, एक तारीख का ही हम काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे सैंतीस तैंतीस तैंतीस पैसा इंटरेस्ट बन रहा है, तो ये अमाउंट आपका आ जाएगा। इंटर कीजिएगा, बाय डिफॉल्ट ऑटो फिल हो जाता है। इंटर करने के बाद आपको और कुछ नहीं करना है, अमाउंट ऑटो फिल हो जाएगा। यहाँ से आप न्यू रेफरेंस डाल लीजिए और नाम डाल लीजिए राहुल इंटरेस्ट, ये राहुल का इंटरेस्ट है और इसे हम इंटर करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। कोई डेट नहीं रहेगा, सब कुछ वही रहेगा आपका, और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। यहाँ पे इंटरेस्ट जो आप रिसिप्ट कर रहे हैं तो इसके लिए यहाँ पे एक आपको लेज़र बनाना पड़ेगा इंटरेस्ट रिसिप्ट का। तो हम यहीं पे क्रिएट बटन से जाकर के बना लेते हैं। हालांकि लेज़र में आप पहले बना लिए होते तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ता। तो हम क्रिएट में जाते हैं और बिल्कुल आसान लेज़र है, आप बना लीजिए।
इंटरेस्ट पेड का, पेड के नाम से। ये खर्चा हो रहा है तो ऑलरेडी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाएगा, तो इसे हम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में डालते हुए बाद बाकी सारा ऑप्शन नॉट अप्लीकेबल ही रहेगा। इसमें कोई ऑप्शन कोई यस करने की ज़रूरत नहीं है, सब नॉट अप्लीकेबल रहेगा। अमाउंट आ जाएगा, नरेशन लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, अदरवाइज एक्सेप्ट कर लीजिए। अब राहुल के मेन अमाउंट में आपका ये जो भी पैसा था वो ऐड हो गया। अब आप पेमेंट करने जाइएगा और राहुल को सेलेक्ट करेंगे तो ये टोटल पैसा आपका ऐड हो गया। देखिए बाईस बाईस चालीस था, तीन हज़ार सात सौ तैंतीस रुपया तैंतीस पैसा ऐड हो गया। अब राहुल का टोटल अमाउंट ये दिखा रहा है किस डेट को, तो इस डेट को। तो जो डेट रखिएगा उस डेट के हिसाब से आपका काम होगा। तो हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं बाईस four three seven double three point three three, enter करेंगे, ऑटोमेटिक ये बिल वाइज रेफरेंस खुलेगा। अगेंस्ट डालेंगे तो दोनों पैसा आएगा, राहुल का जो ओरिजिनल अमाउंट था यहाँ वो, और सेकंड में आएगा राहुल का जो इंटरेस्ट का अमाउंट था वो। इंटर कर लेंगे। अब ये पैसा कैसे पे करना है आपको, कैश दीजिएगा कि चेक दीजिएगा? तो दोस्तों हम पैसा कैश देने वाले हैं, तो यहाँ से कैश को सेलेक्ट करते हुए नरेशन लिखना है तो लिख सकते हैं being interest paid to Rahul, और इसे हम एक्सेप्ट, यानी being cash paid to Rahul और एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये पैसा राहुल को आपने पेमेंट तो कर दिया। अब बात आती है आपको इंटरेस्ट रिसिप्ट करने की। तो दोस्तों इंटरेस्ट रिसिप्ट करने के लिए भी आपको डेबिट नोट पे काम करना पड़ेगा। तो हम स्केप से बैक जाएंगे, वाउचर में जाएंगे, अदर वाउचर में जाएंगे, डेबिट नोट को सेलेक्ट करेंगे, देन इंटर करेंगे, इंटरेस्ट को सेलेक्ट करके इंटर करेंगे, डेबिट नोट खुलेगा। अब डेबिट नोट राहुल पे करना है, सॉरी अनिल पे करना है तो अनिल को सेलेक्ट करेंगे, अमाउंट ऑटोमेटिक यहाँ पे बताएगा इकतालीस जीरो छः point six seven rupees. Enter करके आगे बढ़ेंगे, ऑटोफिल हो जाता है अमाउंट। अब इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद ये न्यू रेफरेंस डालेंगे हम और नाम डालेंगे Anil interest, I N T. Enter करेंगे, इंटर करने के बाद फिर ये पैरामीटर्स आएगा, इसमें कुछ नहीं करना आपको, इंटर करना है। अब आपको इंटरेस्ट रिसिप्ट का एक लेजर बनाना पड़ेगा, इसके लिए मुझे क्रिएट में जाना है, इंटर करना है और एक लेजर बनाएंगे इंटरेस्ट रिसिप्ट के नाम से। अब ये रिसिप्ट हो रहा है पैसा तो इनडायरेक्ट इनकम में जाएगा, तो इसे हम डालेंगे इनडायरेक्ट इनकम। इंटर करेंगे, नॉट अप्लीकेबल और नॉट अप्लीकेबल, सब कुछ नॉट अप्लीकेबल।